Breaking News ICSI का बहुत ही important announcement for CS student. Video को कहीं पे आपको स्किप नहीं करना है। ICSI ने रिलीज कर दिए CS exam का admit card December 22 स्टूडेंट के लिए। डिटेल में बात करें किन स्टूडेंट के लिए admit card release हुआ, जिस भी स्टूडेंट को डाउट होगा वीडियो को पूरा देख लेना, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। और वीडियो में ये भी बता देंगे कैसे आपको admit card को डाउनलोड करना है। उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि आपको सीएस रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट या अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। सबसे पहले बात कर लेंगे admit card से रिलेटेड, इसके बाद बात करेंगे कैसे आपको admit card को डाउनलोड करना है। आपको पूरा प्रोसेस बता देंगे। एक बार फिर से बोलना है कैसे आपको admit card को डाउनलोड करना है, तो वीडियो को आपको स्किप नहीं करना चाहिए। ऑफिशियल अनाउंसमेंट देखने के लिए ICSI का ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, इसके बाद लेटेस्ट अनाउंसमेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करना है। आज के डेट में ICSI ने रिलीज कर दिए हैं CS foundation December 22 का admit card. Admit card download करने के लिए आपको ICSI का ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है, लेटेस्ट अनाउंसमेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करना। इसके बाद आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही इस लिंक पे आप लोग क्लिक करते हो आपको admit card डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग admission number, date of birth लिख करके लॉगिन करोगे, इसके बाद admit card डाउनलोड हो जाएगा। वैसे admit card डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके भी आप लोग admit card डाउनलोड कर सकते हो। ये admit card सिर्फ और सिर्फ CS foundation December 22 स्टूडेंट का रिलीज हुआ है। क्वेश्चन आ सकता है, स्टूडेंट के मन में बहुत सारा डाउट आ सकता है कि जनवरी 23 सीसेट का जो एग्जाम हो रहा है उसका admit card कब तक देखने को मिल सकता है, सीसेट का admit card कब तक देखने को मिल सकता है। मैंने वीडियो बना दिया, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बार फिर से बोले, CS foundation program student का admit card release हुआ है, ना कि सीसेट का admit card release हुआ है। देखो पहले जो होता था सीएस के पहले लेवल को CS foundation program बोलते हैं, बट CS foundation के जगह पे ही सीसेट हो गया। तो क्वेश्चन हो सकता है कि ये CS foundation program किन स्टूडेंट का admit card release होगा, जो पहले स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन कर चुके उनका एग्जाम हो रहा है CS foundation course में। और वैसे भी CS foundation December 22 ये आखिरी अटेम्प्ट होगा फाउंडेशन के लिए। इसके बाद से CS foundation देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ सीसेट का ही एग्जाम होगा। जो लोग सीसेट में रजिस्ट्रेशन किए हैं वो आराम से वेट करें, जैसे ही admit card release होगा ये चैनल आपको सबसे पहले अपडेट कर देगा। Admit card कब तक देखने को मिल सकता, मॉक टेस्ट कब से स्टार्ट हो सकता, मैंने इस टॉपिक पे डिटेल वीडियो बना दिया है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर भी कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। और मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।